हेलो students, मैं हूं रामस्वरूप जानी और आप देख रहे हैं आपका study channel R S sir academy YouTube channel. तो students, video की सेशन में मैं आज बात करने वाला हूं physics practice set number two की। Physics practice set number one मैंने पहले हल करवा दिया है, जो इसका पार्ट वन था। अगर वो आपने वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ, वहाँ से उस वीडियो को ज़रूर से हल करिए, क्योंकि इस क्वेश्चन, इस प्रैक्टिस सेट में जो क्वेश्चन मैं हल करवाने वाला हूँ उसके जो पीछे के क्वेश्चन है मैंने उस वीडियो में हल करवाए हैं, तो आप उनको अच्छे से हल करिए, उसके बाद में इस वीडियो को कंप्लीट करिए। और students, यदि आपने मेरे दूसरे चैनल पे विजिट नहीं किया तो वहाँ पर भी आप विजिट कर सकते हो, वहाँ पर भी hindi में physics के प्रैक्टिस सेट वहाँ प्रोवाइड करवाए जाते हैं, तो दोनों चैनल पे आप अच्छे से तैयारी कर सकते हो। तो students, बिना देरी किए वीडियो शुरू करते हैं। आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, काफ़ी अच्छे क्वेश्चनों का कलेक्शन इस वीडियो में होगा, तो वीडियो को अंत तक देखिए, वीडियो आपको ज़रूर से पसंद आएगा। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो शुरू करते हैं। तो students, आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है question number ten, parsec is the unit of. जो पारासेक होती है वो यूनिट होती है किसकी? ऑप्शन ए टाइम की, ऑप्शन बी डिस्टेंस की, ऑप्शन सी फ्रीक्वेंसी की और ऑप्शन डी एंगुलर एक्सेलरेशन की। तो अगर students बात करते हैं, पारासेक एक राशि होती है जो जिसको अगर अपन यूनिट के रूप में अगर बात करें तो वो होती है students डिस्टेंस के लिए। ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर होगा, क्योंकि parsec is the unit of distance, parsec एक दूरी के लिए यूनिट आती है। तो सबसे पहले मैं बात करूं, अगर आपको इसको क्वेश्चन को गहराई समझना है तो मैं ये क्लियर कर देता हूं कि एक पारासेक अगर मैं बात करूं तो अगर उसको मीटर में लिखूं तो वो वैल्यू होगी into students three point zero eight into ten to the power sixteen metre. और अगर मैं इसको लाइट ईयर में लिखना चाहूँ, प्रकाश वर्ष में लिखना चाहूँ, तो वैल्यू होगी students two point six two six year, light year, प्रकाश वर्ष। ये प्रकाश वर्ष की वैल्यू आ गई। तो students, एक पारासेक को आप मीटर में याद करोगे तो ये वैल्यू आएगी, और अगर प्रकाश वर्ष में याद करोगे तो ये वैल्यू आएगी। और वैसे पारासेक किसकी यूनिट है? डिस्टेंस यानी दूरी की यूनिट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Next question, question number eleven, question number eleven students, dimension of electric resistance is R. जो इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस होता है, प्रतिरोध होता है, विद्युत प्रतिरोध, उसकी बात करते हैं तो उसके लिए उसकी जो डायमेंशन होगी वो क्या होगी। तो students, इसके लिए सिंपल सा कॉन्सेप्ट आपको लगाना, वो कॉन्सेप्ट क्या है कि यहाँ पे ओम्स लॉ का फॉर्मूला आपको काम में लेना है। ओम्स लॉ से V इक्वल टू क्या होता है students, I R. अगर आपको प्रतिरोध की विमा यहाँ से चाहिए तो आर इक्वल टू students क्या हो गया, V अपॉन आई। अब देखिए students, इसमें V जो है अगर मैं उसको डिफाइन करूं डेफिनेशन से तो V इक्वल टू मैं लिख सकता हूं students W अपॉन Q, और ऑलरेडी वहाँ से पहले से क्या है students I, तो W यहाँ पे वर्क है, Q यहाँ पे चार्ज है और I यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी है। तो अगर मैं इसको डायमेंशन में कन्वर्ट करूँ तो जो W वर्क है उसकी डायमेंशन होगी students M one L two T minus two. Then upon की बात करें, चार्ज की जो डायमेंशन होती है वो होती है students A one T one, और यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी आ गया तो डायरेक्ट इसकी बीमा आ जाएगी ए वन। इसको सॉल्व कर लीजिए students. ऊपर यहाँ पे ऑलरेडी अकेला केवल एम वन है तो एम वन रहेगा, ऊपर एल टू है, नीचे कोई एल नहीं है तो यहाँ पे एल टू ऐसे कैसे आ जाएगा। अगर टी की बात करते हैं तो students ऊपर टी माइनस टू है और नीचे टी वन है प्लस का, ऊपर जाके किसका हो जाएगा माइनस का, तो माइनस का टू और माइनस का वन माइनस का थ्री हो जाएगा। नीचे अगर ए की बात करते हैं तो ए वन और ए वन प्लस का है तो जुड़ जाएगा ए टू और ऊपर जाके किसका हो जाएगा माइनस का ए माइनस टू। तो students ये जो डायमेंशन आपको नजर आ रही है, जो बीमा नजर आ रही है, वो बीमा होगी प्रतिरोध की, इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस की। तो ये अगर ऑप्शन की बात करते हैं तो इसमें ऑप्शन हमारा बी राइट आंसर होगा, क्योंकि ऑप्शन बी में यहाँ पर M one L two T minus three A minus two बीमा प्राप्त होगी इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस की। तो ऑप्शन बी को आपको राइट आंसर के रूप में क्लिक करना है, ये आपका ऑप्शन बी है राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, which of the following is not a unit of distance. जो नीचे ऑप्शन दिया गया उनमें से दूरी की कौन सी यूनिट नहीं है। तो अगर बात करते हैं ऑप्शन ए में फर्मी, ये दूरी के लिए आता है, एंगस्ट्रोम ये भी दूरी के लिए आता है, माइक्रोन ये भी दूरी के लिए आता है। लेकिन ऑप्शन डी की बात करें स्टेरेडियन, तो स्टूडेंट स्टेरेडियन है वो जो एंगल होता है प्लेन एंगल उसके लिए आता है, समतल कोण के लिए आता है। स्टेरेडियन मात्रक है कोण का, सॉरी सॉलिड एंगल के लिए आता है स्टेरेडियन, और रेडियन आता है समतल कोण के लिए। तो प्लेन एंगल के लिए आएगा रेडियन, और ये है स्टेरेडियन, तो ये ठोस जो एंगल होता है जिसको ठोस कोण अपन कहते हैं या घन कोण उसको बोलते हैं, सॉलिड एंगल उसके लिए। तो ये एंगल का यूनिट है स्टेरेडियन, तो ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर होगा। स्टेरेडियन डिस्टेंस का यूनिट नहीं है, तो डी को आपको राइट आंसर के रूप में क्लिक करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirteen, question number thirteen है dimensional formula for surface tension is. Surface tension यानी होता है पृष्ठ तनाव, तो पृष्ठ तनाव के लिए जो डायमेंशन फॉर्मूला है वो कौन सा होगा। तो इसके लिए देखिए students जो सरफेस टेंशन का फॉर्मूला होता है, अगर मैं उसको बोलूँ सरफेस टेंशन से, तो वो होता है students F upon L. F यहाँ पे फोर्स होता है और एल लेंथ होती है। तो अगर इसकी मैं बीमा में इसको लिखना चाहूँ तो उसका जो फॉर्मूला होगा वो होगा students एम वन फोर्स के लिए एल वन और टी माइनस टू अपॉन यहाँ पे एल वन लंबाई के लिए आ जाएगी बीमा। इसको सॉल्व करेंगे तो इसका जो फॉर्मूला प्राप्त होगा एम वन, नीचे एल वन है और ऊपर भी एल वन प्लस का है तो ऊपर जाके माइनस हो जाएगा, एल जीरो बचेगा और ये टी माइनस टू ऑलरेडी वहाँ पे पहले से बचा हुआ है। तो M one L zero T minus two जो डायमेंशन होगी वो होगी students आपकी सरफेस टेंशन के लिए। तो आंसर देखिए आंसर कौन सा है, M one L zero T minus two, option B हमारा राइट आंसर होगा। ऑप्शन बी को राइट आंसर के रूप में आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fourteen. Question number fourteen है the Quantity having the same unit of all system of unit is, कौन सी ऐसी क्वांटिटी है जो सेम यूनिट रखती है? सभी जो आपका सिस्टम ऑफ यूनिट होती है, जो मात्रक पद्धतियाँ होती है, सभी मात्रक पद्धतियों में कौन सी राशि है जो सेम यूनिट रखती है? अगर बात करें यहाँ पर, अगर अपन बात करें सी जी एस पद्धति की, अगर बात करें एम के एस पद्धति की, और अगर बात करें एफ पी एस पद्धति की, तो स्टूडेंट्स तीनों ही पद्धतियों में जो यहाँ पे एस आपको नज़र आ रहा है वो समय के लिए आता है, सेकंड के लिए। तो अगर समय की बात करते हैं तो ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर होगा। टाइम है वो क्वांटिटी है वो सभी में बराबर यूज लिया जाता है, एक ही चीज़ है, समय है वो तीनों जो मात्रक पद्धतियाँ होती है उसमें काम में आती है। तो ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15 है हमारा, the numerical value of a given quantity is. जो न्यूमेरिकल वैल्यू होती है वो क्वांटिटी के लिए वो क्या होती है, उसके लिए ऑप्शन दिया गया है। अगर बात करें ऑप्शन ए की तो इंडिपेंडेंट ऑफ यूनिट, यूनिट पे डिपेंड नहीं करता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू यूनिट, और option C inversely proportional to unit, और option D directly proportional to square root of unit. तो स्टूडेंट्स जो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू यूनिट होता है ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर होगा, क्योंकि अगर किसी भी यूनिट का अगर अपना एग्जाम्पल देते, जैसे मैंने लिखा वन के जी इक्वल टू हज़ार ग्राम, तो इसमें देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे वन के जी, यहाँ पे जो मात्रा है परिमाण है वो एक और के जी यूनिट है बड़ा है, लेकिन यहाँ पे हज़ार की बात करते हैं तो हज़ार जो यहाँ पे परिमाण बड़ा हो गया लेकिन यूनिट छोटा आ गया, तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो ऑप्शन सी आपको राइट आंसर के रूप में क्लिक करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, question number sixteen. Question number sixteen है which of the following measurement is most precise. अगर बात करते हैं इसमें सही जो सटीक वैल्यू बैठती है वो अगर बात करें उसमें ऑप्शन में से, तो ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर होगा। 5.00 एम एम जो वैल्यू है वो सही आंसर के रूप में आपको क्लिक करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, question number 17। Question number 17 है the numbers of significant figure in, ये जो संख्या आपको दी गई है उसमें सार्थक अंकों की संख्या बतानी है, सिग्निफिकेंट फिगर बताना है। तो स्टूडेंट्स दशमलव के बाद में जो जीरो है उसको काउंट नहीं करते सार्थक अंक में, उसके बाद में देखिए कितने अंक है, छः नौ और डबल जीरो, चार अंक, तो चार सार्थक अंक होंगे, ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, question number 18, what are the dimension of Young's modulus of elasticity. यहाँ पे यंग प्रत्यास्थता गुणांक की विमा आपको पूछी गई है स्टूडेंट्स, तो उसके लिए यंग प्रत्यास्थता गुणांक की विमा निकालने के लिए आपको एक फॉर्मूला ध्यान रखना होगा। अगर उसको वाई से रिप्रेजेंट करें तो उसका फॉर्मूला होता है स्टूडेंट्स प्रतिबल बटा विकृति, स्ट्रेस बटा स्ट्रेन। तो प्रतिबल बटा विकृति, विकृति की कोई डायमेंशन नहीं होती, और प्रतिबल की अगर विमा की बात करते हैं तो वो होती है students M one L minus one T minus two. तो M one L minus one T minus two अगर राइट आंसर की बात करते हैं तो ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर होगा।
तो स्टूडेंट्स अगर राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर होगा M one L minus one T minus two. ये आपकी जो डायमेंशन है वो होगी यंग प्रत्यास्थता गुणांक, Young's modulus of electricity elasticity. तो ये आपका ऑप्शन ए राइट आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 है, एक वेबर प्रति metre square is equal to, एक वेबर प्रति मीटर स्क्वायर किसके बराबर होता है? तो इसके लिए स्टूडेंट्स देखिए कॉन्सेप्ट में क्लियर करता हूँ अच्छे से, देखिए उसको। कॉन्सेप्ट ये है कि एक गाउस की वैल्यू अगर टेस्ला में लिखते हैं तो होती है दस की घात माइनस चार टेस्ला। तो स्टूडेंट्स एक काम करिए, दस की घात माइनस चार टेस्ला से इधर डिवाइड कर दीजिए, तो देखिए क्या होगा, एक टेस्ला बराबर यहाँ पे आ जाएगा एक बटा दस की घात माइनस का चार गाउस बराबर इधर बच जाएगा एक टेस्ला। दस की घात माइनस चार को स्टूडेंट्स ऊपर लेके जाइए, किसका हो जाएगा प्लस का, तो ये हो गया दस की घात प्लस का चार गाउस बराबर एक टेस्ला। अब देखिए स्टूडेंट्स जो एक टेस्ला होता है वो किसके बराबर होता है, वो होता है स्टूडेंट्स एक वेबर प्रति मीटर स्क्वायर के। तो क्वेश्चन में आपको एक वेबर प्रति मीटर स्क्वायर पूछा किसके बराबर होगा, तो वो बराबर होगा दस की घात चार गाउस के। तो अगर राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर होगा दस की घात चार गाउस, जो एक वेबर प्रति मीटर स्क्वायर के बराबर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, the dimensions of Planck constant is same as that of. जो प्लांक कांस्टेंट है उसकी विमा किसके बराबर होती है? ऑप्शन ए एंगुलर मोमेंटम के, ऑप्शन बी लीनियर मोमेंटम के, ऑप्शन सी है वर्क के और ऑप्शन डी है कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी के। तो अगर स्टूडेंट्स इसमें राइट आंसर की बात करें तो उसके लिए देखिए आपको एक फॉर्मूला प्लांक कांस्टेंट को लेकर मैं फॉर्मूला बताता हूँ। ई इक्वल टू होता है स्टूडेंट्स एच न्यू। अगर आपको एच की वैल्यू निकालनी है तो एच इक्वल टू हो जाएगा students E upon nu. E energy है, जब एनर्जी की विमा रखेंगे तो वो विमा होगी students M one L two T minus two, और अपॉन यहाँ पे अगर विमा रखें अपन आवर्ती की तो विमा होगी टी माइनस वन। जब इसको सॉल्व करेंगे तो विमा आएगी अपने पास, वो होगी students M one L two और टी माइनस वन, क्योंकि ये जो नीचे टी माइनस वन ऊपर आके किसका हो जाएगा प्लस का, तो वो घट जाएगा उसमें से। तो M one L two T minus one, ये जो विमा है वो होती है स्टूडेंट्स आपकी कोणीय संवेग की। तो अगर राइट आंसर की बात करें तो वो ऑप्शन होगा हमारा option first A, angular momentum होता है उसके लिए स्थिति प्राप्त होती है, क्योंकि उसका ये जो कॉमी मतलब विमीय जो समीकरण है, जो डायमेंशन है वो एंगुलर मोमेंटम की प्राप्त होती है, जिसका फॉर्मूला अपन लेते हैं students J equal to M V R, ये फॉर्मूला। तो जब इससे डायमेंशन निकालेंगे तो वो यही डायमेंशन अपने को इससे प्राप्त होगी, तो दोनों डायमेंशन बराबर है, इसलिए ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर के रूप में यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो स्टूडेंट्स, तो आई होप स्टूडेंट्स ये आई होप कि स्टूडेंट्स आपको ये I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा स्टूडेंट्स। तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों के पास शेयर करिए। और यदि आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और bail icon को प्रेस कर दीजिए। और यदि आपने हमारे दूसरे चैनल पर विजिट नहीं किया है तो उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे यहाँ पर डाल देता हूँ, तो आप उस पर भी विजिट कर सकते हैं, जहाँ पर मैं डेली आपको हिंदी में physics के प्रैक्टिस सेट और उसके नोट्स प्रोवाइड करवाता हूँ। तो चलिए ऐसे एक प्रैक्टिस सेट के साथ मैं आपसे मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।